आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। ये बहुत ही यमी सी और टेस्टी सी सब्ज़ी जो बनाना बहुत आसान है और इसका कॉम्बिनेशन जो एक साथ बनने का कॉम्बिनेशन है बहुत अच्छा लगता है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने दो प्याज ले लिए हैं, थोड़ा सा लहसुन, दो इंच अदरक का ले लिया है मैंने, तीन चार हरी मिर्च ले लिए है। जैसे ही ये सबको एक पेस्ट बना लेना है, उसके बाद दूसरी कढ़ाई में मैंने मस्टर्ड ऑयल ले लिया है। मस्टर्ड ऑयल में बहुत अच्छी बनती है। उसके बाद एक बड़ा प्याज, दो तेज पत्ते, सारे सारे खड़े मसाले ले लिए हैं, थोड़े से इसे दरदरा कूट लिया है। एक चम्मच जो है हमने इसमें जीरा डाल दिया है और हमने पिसा हुआ मसाला था ना, वो जो हरी मिर्च वाला, उसको भी डाल दीजिए और इसे तब तक भूनना है जब तक ऑयल रिलीज़ ना कर दे। स्वाद अनुसार नमक डाल दिया। इसी टाइम पे मैं सारे नमक, सारे सब्ज़ी का नमक डाल देती हूँ। आप चाहें तो थोड़ा बाद में भी डाल सकते हैं, पर जल्दी प्याज जो है भून जाती है। उसके बाद मैंने इसमें बेसिक्स मसाले, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर का एक घोल बना लिया है। पानी में घोल बनाने से एक चीज़ होता है कि एक तो मसाले फूल जाते हैं और ऊपर से इसका टेस्ट बहुत एनहांस हो जाता है और साथ में मसाले जलते भी नहीं हैं, इसके दो तीन फ़ायदे हैं। और बस इस तरह से मैंने इसको डाल दिया इसमें और बस इसे तब तक भूनना है जब तक ऑयल रिलीज़ ना कर दे। ऑयल जैसे ही हल्का सा रिलीज़ हो, उसके बाद मैंने इसमें दो पिसे हुए टमाटर डाल दिए हैं। इसे भी ग्राइंड कर लिया था, इसे भी डाल देते हैं हम। अब इसे तब तक भूनना है जब तक ये अच्छे से ऑयल रिलीज़ कर दे, तब तक मसाले में भूनना। थोड़ा सा धनिया पत्ती, एकदम फ्रेश धनिया पत्ती डाल दिया है मैंने। इससे ना इस एकदम बहुत अच्छी खुशबू आती है, जैसे आप कस्तूरी मेथी डालते हैं ना, इस एकदम फ्रेश धनिया का भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। दो चम्मच मैंने इसमें जो है छोले मसाले डाल दिए हैं और बस इसे तब तक पकाना जब तक ऑयल रिलीज़ हो गया है। अब हमने जो ये बॉयल किए हुए छोले रखे हैं, जो इसके ओवरनाइट सूख करके रखा था, ये मैंने वीडियो में नहीं दिखाया, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता। इसे बस दो तीन विसल आने तक पकाइए। इसमें मैंने काली मिर्च, बड़ी इलायची और छोटी इलायची डालकर इसे अच्छे से मैंने बॉईल कर लिया है तीन सीटी आने तक और इसे बस हमारी सब्ज़ी जो है वो तैयार हो गई है। जब सब्ज़ी पक जाए इस, इसी टाइम पे देखिए हमारी सब्ज़ी अच्छे से पक गई क्योंकि ऑयल ऊपर आ गया है और इसी टाइम पे जब सब्ज़ी पक जाए तभी हम पनीर डालेंगे। करीबन इसमें 200 ग्राम मैंने पनीर डाल दिया। इतना अच्छा कॉम्बिनेशन है ये पनीर और छोले का। आपने कई बार बनाया होगा ना plain plain chole plain plain paneer, पर इतना अच्छा ये दोनों कॉम्बिनेशन है और एक दूसरे को बहुत कॉम्प्लीमेंट करते हैं। और बस गार्निश करिए मज़ेदार सी सब्ज़ी। और पनीर डालने के बाद सिर्फ हमें दो ही मिनट तक ही अपनी सब्ज़ी चलाना है, ज़्यादा नहीं, नहीं तो पनीर फिर चुई हो जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।